इनके मामा के लड़का लगता हूँ और हमारा बंद जो है उसका मिसिंग का कंप्लेंट हम लोग बोंबे आर्पीएफ वारा मालूम पड़ा वहां ट्रेस मोबाइल नंबर आया तो उसका सामान वगेरे बोंबे बोंबे सेंटर बी सीटी में मिला आर्पीएफ में कलेट किया म आर्पीएफ में जोब करता हूँ और हमको मालूम पड़ा से मालूम पड़ा बरोडा बन्दा हमारा उत्रा नहीं ऑर यह जो बन्दा है कोसी आर्पीएफ कोब्रा बटालियन 250 में कारियरो थे बुद्ध गया गया में और वह छूटी आ रहा था तेरा तारीक को चुटी राजधानी से टू नाइन जीरो टू नाइन फाइटू से आ रहा था अब इस करांती एकस्पे राजधानी से अच्छा इसके बाद में आज जो आप आए अपने यहां गटना करम क्या देखा आज हम आए हम लोग को यहां पर टी आई दिपक साब जो है थाना जो इंचार्ज टी आई थाना प्रभारी उन्होंने बताया है हम फोन माध्यम से के ऐसे ऐसे फोटो आई हमने पुष्टी किया तो थोड़ा सेहरा मिलाया हमारे यह बंदा लगा हमें तो हम लोग यहां सुबह 6 बज़े आज पहुंचे इ है हमने प्रभारी से पूछा कि क्या कार्यवाही की तो हमने सीधी हमने बोला है के बोला हमने यह बोड़ी को दफना दिया आलोड पुलिस प्रसाशन से क्या सहयोग चाते आप बोड़ी को हमने बोला दफना दिया तो मैंने यह बताया है कि एक CRPF का कोबरा कमंडो जवान ह संपर्खेश इतना जलुदी टेद बोडी को दफना इन्हों ने बताया है कि हमको 10 बज़े बताया है और शाम ह gjithes해, कि थीक है, था है कर फिई हो गया था ला ये है, क्पिन हम खजगी तो थीक है पी घुल, रिपोर्ट लाइक मैंने हमको सत्वत हूं, मैंकि न्यू अभी 5 गंट्रे के बाद आ रहा है, तो तो 25 गंट्रे के दफनाया था जो गाड के अंदर हमारे जवान की अजित्षी परमाद जो CRPF कोबरा कमंडो के है जवान उनकी तो फिर हम दे देखा बोड़ी तो बोड़ी का सब कपड़े वगर उतार के हमेरे को डाउड लगा कि पीम हुआ के नहीं तो इसके यह इंडिया में जवान के साथ ही ऐसा होएगा क्यों जवान में एक जवान हूँ मुझे अपनी संपतिक होई है एक जवान खोया है तो मैं आप लोग मीडिया माध्यम से बताना चाहता हूं देश वासियों को और सब मीडिया भाईयों को के इसकी खबर ज्यादा ज्यादा लोगों को पहुचाई जाए और इसको न्याई मिला जाए और इसकी जान्च ना उपर से होनी चाहिए इसका पैनल पीम की मांग हमने की है तो यह लोग अभी बोल रहे के पैनल पीम आपकी करके फिर हम आपको बोड़ी सुफूर्ट करेंग लेकिन उन्होंने पीम क्यूं नहीं किया हमारे को जूट क्यूं बोला यह सबका संदे है और इसकी दिल्ली से लेके जहां तक बरोडा तक वह आ रहा था वहां तक और उसका जहां सामन पहुचाए वहां तक अच्छे से जान्च होनी चाहिए यही मेरा बयान है जाई हिंद